नमस्कार, ये आकाशवाणी पटना है। अब आप खालिद रशीद से प्रादेशिक समाचार सुनिये। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए प्रचार कार्य में सभी दलों ने झोंकी ताकत। कल शाम से थम जाएगा चुनाव प्रचार। पूर्णिया, बांका, कटिहार, भागलपुर और किशनगंज लोकसभा क्षेत्र में 69 प्रत्याशी चुनाव मैदान में। तीसरे चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह समेत पार्टी के 40 स्टार प्रचारक चुनावी सभाओं को करेंगे संबोधित। और कल से 18 अप्रैल तक आंधी पानी की है संभावना, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए 18 अप्रैल को होने वाले मतदान के लिए प्रचार कार्य कल शाम समाप्त हो जाएगा। इस चरण में 5 संसदीय क्षेत्र पूर्णिया, भागलपुर, बांका, किशनगंज और कटिहार में मतदान होना है। विभिन्न राजनीतिक दलों के वरिष्ठ नेता मतदाताओं को आकर्षित करने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बांका, पूर्णिया और अररिया में चुनावी सभाओं को संबोधित किया। इस दौरान उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी और लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष रामविलास पासवान भी उपस्थित थे। वहीं खगड़िया और अररिया में पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के प्रमुख जीतन राम मांझी ने अपने उम्मीदवार के पक्ष में लोगों से मतदान करने की अपील की, जबकि रालोसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने मधुबनी के झंझारपुर में चुनावी सभा को संबोधित किया। राज्य में दूसरे चरण में होने वाले चुनाव के तहत 5 लोकसभा क्षेत्रों में 69 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। इन क्षेत्रों में 85,52,274 मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। इसके लिए 8,644 मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इस चरण में कटिहार संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस के तारिक अनवर और राज्य के पूर्व मंत्री और जदयू के उम्मीदवार दुलालचंद गोस्वामी आमने सामने हैं। वहीं बांका सीट पर जदयू के गिरधारी यादव का मुकाबला राजद के जयप्रकाश नारायण यादव से होगा। भागलपुर में जदयू के अजय कुमार मंडल का राजद के बुलो मंडल से, पूर्णिया में जदयू के संतोष कुशवाहा का कांग्रेस के उदय सिंह उर्फ पप्पू सिंह से और किशनगंज में कांग्रेस के मोहम्मद जावेद का मुकाबला जदयू के महमूद अशरफ के साथ माना जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी ने राज्य में लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए अपने स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी है। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह, उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष नित्यानंद राय समेत 40 राजनेताओं के नाम शामिल हैं। इस चरण के चुनाव प्रचार में पार्टी ने राज्य के नेताओं को अधिक स्थान दिया है।
इसमें भोजपुरी फिल्म जगत के कलाकार पवन सिंह, मधुबनी के सांसद हुकुमदेव नारायण यादव को भी जगह दी गई है। वहीं कांग्रेस पार्टी ने भी तीसरे चरण के चुनाव प्रचार के लिए अपने प्रमुख नेताओं के कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। इसके अनुसार कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी 20 अप्रैल को सुपौल में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। विपक्षी दलों ने कहा है कि निर्वाचन आयोग चुनाव के दौरान ईवीएम को ठीक से काम नहीं करने की शिकायत को दूर करने के लिए पर्याप्त कदम नहीं उठा रहा है। एक संयुक्त सम्मेलन में विपक्षी दलों ने वीवीपैट की 50% पर्चियों के मिलान किए जाने की मांग की। वहीं भाजपा ने विपक्षी दलों की बैठक पर आरोप लगाया है कि तथाकथित महागठबंधन अपनी संभावित पराजय को देखते हुए तथ्यहीन बातें कर रहा है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी पटना से सुन रहे हैं। राजधानी पटना समेत राज्य भर में बढ़ती गर्मी से लोग परेशान हैं। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार आज भी राजधानी पटना समेत प्रदेश के कई हिस्सों में पारा 1 डिग्री सेल्सियस और बढ़ सकता है। मौसम वैज्ञानिकों ने कहा है कि यदि अगले 48 घंटों के दौरान तापमान में 2 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि दर्ज की जाती है तो लू चलने की घोषणा की जा सकती है। वैज्ञानिकों ने कहा कि राज्य के गया, औरंगाबाद, नवादा और भभुआ में गर्मी अधिक पड़ रही है। पछुआ हवा की रफ्तार 18 से 20 किलोमीटर तक पहुंच गई है, जबकि धूल भरी हवा भी लोगों की परेशानी बढ़ा रही है। वहीं मौसम विभाग ने कल से 18 अप्रैल तक आंधी पानी की संभावना भी जताई है। इसके लिए विभाग ने अलर्ट जारी किया है। प्रदेश के कई हिस्सों में अगलगी की घटना में लाखों रुपए मूल्य की गेहूं की फसल जलकर राख हो गई। नवादा जिले में 120 एकड़, सारण में 60 एकड़, गया में 35 एकड़, नालंदा में 10 एकड़ और बक्सर में 8 एकड़ में लगी गेहूं की फसल जलकर राख हो गई। फौज से फरार अपराधी शंकर सिंह की हत्या अपराधियों ने गला रेत कर कर दी। पुलिस ने उसका शव गंगा दियारा से बरामद किया है। मामले की छानबीन की जा रही है। राज्य में सभी स्वयं सहायता समूह को कृषि कार्य से जोड़ा जाएगा। इसमें जीविका से जुड़े समूहों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। वैशाली जिले के हाजीपुर पटना मुख्य मार्ग पर directorate of revenue intelligence DRI ने 23 लाख रुपए मूल्य की विदेशी काली मिर्च और हरा मटर जब्त किया है। इस मामले में एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। पटना पुलिस ने अजमेर भागलपुर एक्सप्रेस ट्रेन से 185 बोतल शराब बरामद किया है। वहीं पटना के फतुहा में नदी थाना पुलिस ने एक खेत से 28 कार्टन शराब बरामद किया है। मामले की छानबीन की जा रही है। राज्य की ग्रामीण सड़कों को नई तकनीक से बनाया जाएगा। एनआईटी पटना ने इसके लिए कई सड़कों का डीपीआर तैयार किया है। वैशाली जिले के हाजीपुर सदर प्रखंड की बाल विकास परियोजना पदाधिकारी ने अपने ही कार्यालय में काम करने वाले एक लिपिक पर 11 लाख रुपए गबन का मामला दर्ज कराया है। पदाधिकारी ने मामले में इंडियन बैंक के प्रबंधक को भी इसमें शामिल बताया है।
रणधीर वर्मा अंडर 19 क्रिकेट प्रतियोगिता के अंतर्गत खेले गए एक मुकाबले में नवादा ने शेखपुरा को 232 रनों से हरा दिया। वहीं अन्य मैचों में बेतिया ने शिवहर, रोहतास ने बक्सर और जहानाबाद ने वैशाली की टीम को पराजित कर अगले चक्र में प्रवेश कर लिया है। पटना में खेली जा रही ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप में कार्तिक ने शानदार खेल दिखाते हुए बालक वर्ग में under 16, under 13 single, under 13 double और अंडर 17 का खिताब जीत लिया है। पटना के पाटलिपुत्र स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित all India junior karate championship में मोहम्मद जर्जू, वेदांश, प्रत्यूष, सानवी लोहानी और जैनब हैदर ने अपने अपने मुकाबले जीत लिए हैं। अब पटना से प्रकाशित प्रमुख समाचार पत्रों की सुर्खियां। आज के सभी समाचार पत्रों ने विपक्ष द्वारा ईवीएम पर दर्ज कराई आपत्ति को बड़ी खबर बनाया है। हिन्दुस्तान की सुर्खी है, ईवीएम पर विपक्ष फिर हमलावर। अखबार ने केंद्र सरकार के एक निर्णय, खरीदारी की रसीद लेने पर नकद छूट की तैयारी को भी बड़ी खबर बनाया है। दैनिक जागरण ने उड़ा दुनिया का सबसे बड़ा विमान, हवा से छोड़ेगा रॉकेट को प्रमुख सुर्खी बनाया है। अखबार ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान, देश में नहीं चलने देंगे दो विधान दो निशान दो प्रधान को भी प्रमुखता से प्रकाशित किया है। दैनिक भास्कर ने एडीआर की रिपोर्ट पर शीर्षक दिया है, बिहार में दूसरे चरण के 68 प्रत्याशियों में 14 पर गंभीर मुकदमे, 21 करोड़पति, 341 करोड़ रुपए की संपत्ति वाले उदय सिंह सबसे अमीर। अखबार ने एक छोटे शीर्षक में इसी खबर पर लिखा है, जेएमएम के शुकाल मुर्मू और निर्दलीय संजीव कुमार बिल्कुल कंगाल। प्रभात खबर ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के चुनावी सभा में दिए बयान को बड़ी सुर्खी बनाते हुए लिखा है, नरेंद्र मोदी का दोबारा प्रधानमंत्री बनना बिहार के हित में। और अब अंत में मुख्य समाचार। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए प्रचार कार्य में सभी दलों ने झोंकी ताकत, कल शाम से थम जाएगा चुनाव प्रचार। पूर्णिया, बांका, कटिहार, भागलपुर और किशनगंज लोकसभा क्षेत्र में 69 प्रत्याशी चुनाव मैदान में। तीसरे चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह समेत पार्टी के 40 स्टार प्रचारक चुनावी सभाओं को करेंगे संबोधित। और कल से 18 अप्रैल तक आंधी पानी की है संभावना, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। इसके साथ ही आकाशवाणी पटना से प्रसारित प्रादेशिक समाचार का ये अंक समाप्त हुआ।